Hello friends, myself doctor Mukesh Maurya. Friends, हम लोग ने मिनरल न्यूट्रिशन स्टार्ट किया था, इसका पार्ट 1 हम लोग ने कंप्लीट किया जिसमें उसका क्लासिफिकेशन देखा। अब हम लोग इसका पार्ट 2 देखेंगे जिसमें हम लोग role of macro and micro nutrients देखेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसका कॉमन फंक्शन देखते हैं, उसके बाद जो भी इसेंशियल एलिमेंट है सबका एक एक करके उसका जो भी काम है वो कहाँ से एब्जॉर्ब होता है और उसके डिफिशियंसी से क्या होता है वो देखेंगे। ठीक है, उससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। जैसे ह्यूमन के अंदर जो एलिमेंट्स हैं जितना इंपॉर्टेंट है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं जितना इंपॉर्टेंट है, ठीक उसी तरह प्लांट के अंदर भी उनका इंपॉर्टेंस ठीक उतना ही होता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं हम लोग परमिएबिलिटी ऑफ सेल मेम्ब्रेन। ठीक है, परमिएबिलिटी ऑफ सेल मेम्ब्रेन, इसका मतलब समझते हैं हम लोग कि परमिएबिलिटी ऑफ सेल मेम्ब्रेन होता क्या है। ठीक है, इसमें कैसे पार्ट लेता है। तो जो सेल मेम्ब्रेन होता है, सेल मेम्ब्रेन ये किससे बना हुआ है, तो ये बना हुआ है कार्बन से, हाइड्रोजन से, ऑक्सीजन से और नाइट्रोजन से। ठीक है, तो कोई भी चीज अंदर कब आएगा और बाहर कब जाएगा वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, वो सेल के मेम्ब्रेन के ऊपर डिपेंड करता है। और मेम्ब्रेन किससे बना हुआ है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। ये हम लोगों ने क्लासिफिकेशन में देखा। ठीक है, तो इससे क्या साबित होता है कि जो परमिएबिलिटी है सेल मेम्ब्रेन वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, ये चारों एलिमेंट्स के ऊपर डिपेंड करती है। ठीक है, फिर आता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम। इसमें जो आयरन है और कैल्शियम है ये दो एलिमेंट पार्ट लेते हैं, ETS, जो हम लोगों ने रेस्पिरेशन में पढ़ा है। ठीक है, फिर आता है maintain osmotic concentration of cell sap, means जो सेल सेप है उसका जो ऑस्मोटिक कॉन्सेंट्रेशन है उसमें उसका पार्ट लेता है कुछ कुछ एलिमेंट, जैसे कि हो गया पोटेशियम हो गया, क्लोरीन हो गया। तो ये लोग क्या करते हैं, ऑस्मोटिक कॉन्सेंट्रेशन को मेंटेन करते हैं। ठीक है, फिर आता है buffer action. Buffer action means क्या होता है, पीएच, जो सेल का जो पीएच है उसको मेंटेन करके रखते हैं। ठीक है, फिर आता है एंजाइमेटिक एक्शन, मींस कुछ कुछ एलिमेंट ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं सेल के अंदर कुछ कुछ एंजाइम्स को एक्टिवेट करते हैं। ठीक है, जैसे कैल्शियम हो गया, ठीक है, मैग्नीशियम हो गया। मैग्नीशियम जिसे हम लोग देख सकते हैं RuBP carboxylase oxygenase को और पेप कार्बोक्सिलेस को एक्टिवेट करता है, कब, फोटोसिंथेसिस के टाइम पे। ठीक है, फिर आता है मेजर कंपोनेंट्स ऑफ कोएंजाइम, जो बहुत सारे कोएंजाइम्स हैं, ठीक है, वो सब किससे बना हुए हैं, वो सब इन एलिमेंट से बने हुए हैं। ठीक है, तो ये हो गया उनका कॉमन फंक्शन। अब हम लोग देखेंगे एक एक करके एक एक एलिमेंट स्टडी करेंगे, फिर वो कौन से फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है वो देखेंगे, फिर प्लांट के कौन से पार्ट में उसका रिक्वायरमेंट है, मींस प्लांट के कौन से पार्ट में उसका सबसे ज्यादा रिक्वायरमेंट है वो देखेंगे, फिर उसका काम देखेंगे क्या काम करता है, फिर उसके डिफिशियंसी से क्या क्या हो सकता है प्लांट में, हम लोग वो देखेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहला आता है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन क्या है, सबसे इसेंशियल है और सबसे ग्रेटर अमाउंट में उसका प्लांट में उसका रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो नाइट्रोजन कौन कौन से फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है, चलिए वो देखते हैं। तो सबसे पहला जो नाइट्रोजन है वो नाइट्रेट, नाइट्राइट और अमोनियम के फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है। फिर से एक बार, nitrate NO3 nitrate, NO2 nitrite और NH4+ क्या है, अमोनियम आयन। ये सब फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है। तीन फॉर्म में अच्छे से ध्यान में रखना है, NEET के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। और रिक्वायरमेंट ऑल पार्ट्स, ठीक है, सबसे ज्यादा कहाँ पे होता है, अधिकतर कहाँ पे पाया जाता है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में, ठीक है। और मेटाबॉलिकली एक्टिव सेल, वैसा सेल जहाँ पे मेटाबॉलिज्म होता है। फंक्शन उसका क्या है, तो उसका फंक्शन क्या है, मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ प्रोटीन, मतलब प्रोटीन, विटामिन हो गया, न्यूक्लिक एसिड हो गया, हार्मोन्स हो गया, इसमें नाइट्रोजन का जो कॉम्पोजिशन है सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। इसके डिफिशियंसी से क्या होता है, स्टंटेड ग्रोथ, मीन्स प्लांट का जो ग्रोथ है वो रुक जाता है या फिर कम हो जाता है, ठीक है। फिर दूसरा है क्लोरोसिस, मीन्स नाइट्रोजन की डिफिशियंसी से क्या होगा, क्लोरोफिल थोड़ा सा कम फॉर्मेशन होगा, जिसकी वजह से क्या होता है, जो लीफ है वो थोड़ा सा येलोइश कलर का होने लगता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब देखते हैं हम लोग फॉस्फोरस। क्या देखेंगे, फॉस्फोरस। तो फॉस्फोरस कौन से फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है देखते हैं। तो फॉस्फोरस होता है डाई हाइड्रोक्सी फॉस्फेट और हाइड्रोक्सी फॉस्फेट, ये दो फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है, ठीक है। Phosphate required by constituents of cell membrane. Cell membrane जो है उसका जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स है वो किससे बना हुआ है, फॉस्फेट से बना हुआ है। फिर ऑल न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लियोटाइड्स और प्रोटीन, ये सब किससे बना हुए हैं, फॉस्फेट से। इसमें फॉस्फेट का रिक्वायरमेंट है, ठीक है। काम क्या करता है फॉस्फोराइजेशन में, काम क्या करता है, फॉस्फोराइजेशन रिएक्शन, ठीक है, जहाँ पे एटीपी से एडीपी बनता है या फिर एडीपी से एटीपी बनता है, ठीक है। फॉस्फोराइजेशन में यहाँ पे सबसे ज्यादा इसका काम है, ठीक है। अगर फॉस्फोरस का डिफिशियंसी होगा तो क्या होगा, जो प्लांट का जो ग्रोथ है एकदम कम हो जाएगा, मतलब पुअर हो जाएगा, ठीक है। और जो लीफ का कलर है, उसका जो ग्रीन कलर है वो डलनेस, मतलब उसमें एकदम डल हो जाएगा, ठीक है। फिर आता है पोटेशियम, तीसरा आता है पोटेशियम। पोटेशियम कैसे, कौन से फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है, K+ form में, ठीक है। इसका रिक्वायरमेंट कहाँ पे सबसे ज्यादा, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, ठीक है, बर्ड, लीव्स और रूट के टिप्स में, ठीक है। करता क्या है, anion cation balance in cell, means pH को मेंटेन करता है, एनायन कैटायन बैलेंस को बैलेंस करता है। और क्या करता है, प्रोटीन सिंथेसिस, ठीक है। फिर opening and closing of stomata, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है NEET के लिए, ठीक है। फिर आता है activation of enzyme, means enzyme का एक्टिवेट करता है बहुत सारे एंजाइम को। फिर मेंटेन टर्जिडिटी ऑफ सेल, जैसे कि एनायन कैटायन को बैलेंस करता है, मींस वो फ्लूइड जो सेल के अंदर जो भी फ्लूइड होता है उसका ऑस्मोटिक कॉन्सेंट्रेशन उसको बैलेंस करता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो सेल का जो टर्जिडिटी होता है, जो उसका टर्जिडिटी है उसको मेंटेन करता है, ठीक है। तो इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है, आप उसको देख सकते हो, ठीक है, ऑस्मोसिस।
फिर क्या करता है, अगर इसकी डिफिशियंसी हो गया तो क्या हो जाएगा, स्टंटेड ग्रोथ, मीन्स जो प्लांट का ग्रोथ है वो कम हो जाएगा। फिर क्या बोला है, येलो एज ऑफ लीफ। अगर प्लांट में हम लोगों को पहचानना है कि पोटेशियम के वजह से डिफिशियंसी हुआ है तो कैसे पहचानेंगे, अगर प्लांट का जो लीव्स है, लीव्स का जो एज है अगर वो येलो कलर का होता है, इसका मतलब क्या हुआ है, तो उसमें पोटेशियम का डिफिशियंसी है। क्या लिखा है, येलो एज ऑफ लीव्स, ठीक है। मोटल अपीयरेंस ऑफ लीफ और प्रीमेच्योर डेथ, ठीक है। जो लीव्स है उतने अच्छे से डेवलप नहीं होगा, या फिर डेवलप होगा भी तो क्या हो जाएगा, तुरंत उसका डेथ हो जाएगा, मीन्स तुरंत प्लांट का जो लीव्स है तुरंत उसका डेथ हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, कैल्शियम, ठीक है। कैल्शियम कौन से फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है, Ca2+, ठीक है। रिक्वायर्ड बाय मेरिस्मेटिक और डिफरेंशिएटिंग सेल। मेरिस्मेटिक जो प्लांट में जो मेरिस्मेटिक टिश्यू जहां जहां पे अवेलेबल है वहां पे क्या होता है, कैल्शियम का सबसे ज्यादा रिक्वायरमेंट है। और दूसरा कहाँ पे, जहाँ पे भी डिफरेंशिएशन होता है, मतलब जहाँ पे सेल का एलोंगेशन हो रहा है, ठीक है, सेल का प्लांट में जहाँ पे ग्रोथ शो करता है वो जगह पे कैल्शियम का सबसे ज्यादा रिक्वायरमेंट है, ठीक है। दूसरा काम क्या है इसका, इसका जो काम क्या है, सिंथेसिस ऑफ सेल वॉल, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। दूसरा formation of mitotic spindle, mitotic spindle बनाने में भी मदद करता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर normal function of cell membrane, cell membrane का जो नॉर्मल फंक्शन है उसको भी उसमें भी काम करता है, उसमें भी पार्ट लेता है। फिर एक्टिवेट एंजाइम्स, बहुत सारे एंजाइम्स को एक्टिवेट करता है। और रेगुलेट मेटाबॉलिक एक्टिविटीज, जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी है उसको भी रेगुलेट करता है। कैल्शियम जो है ETS में भी पार्ट लेता है, ठीक है। अगर इसकी डिफिशियंसी हो गई तो क्या हो जाएगा, स्टंटेड ग्रोथ, मीन्स जो ग्रोथ है एकदम कम होने लगेगा। दूसरा क्या है, chlorosis of young leaves, means जो यंग लीव्स है तुरंत क्या हो जाएंगे, ग्रीन के बजाय येलो दिखने लगेंगे। क्यों येलो दिखेंगे, क्योंकि उसमें क्लोरोफिल की जो मात्रा है वो धीरे धीरे कम होने लगती है। क्यों कम होगी, क्योंकि उसमें कैल्शियम की डिफिशियंसी है। मैग्नीशियम, ठीक है, तो मैग्नीशियम कैसे एब्जॉर्ब होता है, Mg2+, ठीक है। और करता क्या है, जो क्लोरोफिल का जो स्ट्रक्चर है उसमें जो रिंग फॉर्मेशन है, जो बीच में कोर में जो रिंग रहता है वहां पे मैग्नीशियम पार्ट लेता है उसके फॉर्मेशन में, ठीक है। फिर और क्या करता है, activate enzymes for photosynthesis, photosynthesis में जो भी एंजाइम्स पार्ट लेते हैं सबको एक्टिवेट कौन करता है, मैग्नीशियम करता है। फिर क्या करता है, synthesis of DNA RNA, DNA और आरएनए का भी सिंथेसिस करवाता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर क्या करता है, मेंटेन राइबोसोमल स्ट्रक्चर, ये एग्जाम में पूछ सकता है। तीनों पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें से सिंथेसिस ऑफ डीएनए आरएनए और राइबोसोम का जो स्ट्रक्चर है उसको मेंटेन करके रखता है, ये दोनों पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है NEET के लिए, ठीक है। फिर आता है क्लोरोसिस, क्या आता है, क्लोरोसिस, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग सल्फर। सल्फर क्या है, कौन से फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है, सल्फेट फॉर्म में। कौन से फॉर्म में, सल्फेट फॉर्म में। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सल्फेट। क्या बोलते हैं हम लोग, सल्फेट, ठीक है। ये क्या है, एक अमाइनो एसिड में प्रेजेंट होता है जिसका नाम क्या है, सिस्टीन और मिथोनाइन, ठीक है। ये दो अमाइनो एसिड में प्रेजेंट होता है, ठीक है। और क्या है, ये जो बहुत सारे कोएंजाइम्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं, थायमिन हो गया, बायोटिन हो गया, फेरोडॉक्सिन हो गया, ये सब में पार्ट लेता है सल्फर, ठीक है। तो ये भी ध्यान में रखने वाली बात है। कोएंजाइम्स हो गया जैसे थायमिन हो गया, बायोटिन हो गया, फेरोडॉक्सिन हो गया, ठीक है। और इसके डिफिशियंसी से क्या होगा, क्लोरोसिस। आपको मालूम है क्लोरोसिस मीन्स क्या होता है, yellowing of leaf due to the deficiency of chlorophyll, ठीक है। फिर आता है आयरन। फ्रेंड्स, हम लोगों को पता है हमारा जो NEET का एग्जाम है वो 11th और 12th NCERT के बुक पे बेस्ड है, ठीक है। हमारा जो 11th का NCERT है वो टोटल 343 पेजेस में खत्म होता है। हमारा जो 12th का NCERT है वो टोटल 286 पेजेस में खत्म होता है। जैसा कि हम लोग को मालूम है, इन दोनों का अगर हम लोग ऐड करेंगे ये लगभग 700 पेजेस से ऊपर जाएगा, ठीक है। तो मैंने क्या किया है, एक बुक बनाया है जो इन दोनों का एक्सट्रैक्ट है, जिसमें मैंने वो पॉइंट मेंशन किया है जिसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, और जो अननेसेसरी कंटेंट उसको मैंने एकदम स्किप किया हुआ है, ठीक है। तो बुक का नाम है Maurya synopsis of biology, जिसमें 11th और 12th सिर्फ 235 पेजेस में समराइज है। और ये जो बुक है इसमें मैंने पूरा का पूरा बुक टेबल, फ्लो चार्ट ऐसे ऐसे करके मैंने पूरा एक एक चैप्टर को एक्सप्लेन किया है और उसको समराइज किया हुआ है, ठीक है। इसमें मैंने एक एक्स्ट्रा पॉइंट भी इंक्लूड किया है, जैसे एक्स्ट्रा पॉइंट इसलिए इंक्लूड किया है जो ह्यूमन फिजियोलॉजी का जो पोर्शन है जिसमें अक्सर बाहर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसीलिए उसका थोड़ा सा लेवल मैंने बढ़ाया हुआ है, ठीक है। फिर एक अपेंडिक्स करके कॉलम ऐड किया है जिसमें मैंने एक ऐसा सेक्शन बनाया जिसमें पूरे नेम ऑफ साइंटिस्ट, फिर एग्जाम्पल्स ऑफ NCERT, फिर डायमेंशन, ये सब इसमें मेंशन किया है ताकि आप फटाफट उसको रिवाइज कर सको, ठीक है। 2013 से लेकर 17 तक का क्वेश्चन पेपर है, जिससे आपको एक रफ आइडिया पता मिल जाएगा कि ये एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आता है, ठीक है। फिर 2019 में जो एग्जाम हुआ था, 2019 में जो एग्जाम हुआ था टोटल 87 क्वेश्चन हमारे बुक से कवर हुआ था, ठीक है। हमारा जो बुक है वो Amazon पे अवेलेबल है, इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। प्लस ये बुक कैसा दिखता है इसके लिए हम लोग ने एक सैंपल कॉपी भी बनाया है, जिसका जो डिस्क्रिप्शन है हमारा उसमें आपको इसका लिंक मिल जाएगा। अब देखेंगे हम लोग आयरन। आयरन क्या एसेंशियल है, ठीक है। एब्जॉर्ब कौन से फॉर्म में होता है, फेरिक। कौन से फॉर्म में होता है, फेरिक, ठीक है। फेरस से फेरिक में कन्वर्ट होता है, ऑक्सीडेशन होता है, ठीक है। उसके बाद फेरिक में एब्जॉर्ब होता है। काम क्या करता है, ETS के दौरान फेरोडॉक्सिन और साइटोक्रोम के बीच में इन्वॉल्व होता है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट होता है फेरोडॉक्सिन और साइटोक्रोम के बीच में, ठीक है, ध्यान में रखना है पॉइंट। फिर क्या करता है, कैटिलेज एंजाइम को एक्टिवेट करता है। क्या करता है, कैटिलेज एंजाइम को एक्टिवेट करता है और क्लोरोफिल के फॉर्मेशन में हेल्प करता है, सबसे वहां पे एसेंशियल है। इसीलिए अगर क्लोरोफिल के फॉर्म यहाँ पे डिफिशियंसी हो गई इसकी तो क्या होगा, क्लोरोफिल अच्छे से फॉर्म नहीं होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, क्लोरोसिस, येलोइश ऑफ लीफ, ठीक है। फिर आता है मैग्नीशियम, मैग्नीज, फिर क्या आता है मैग्नीज।
फिर क्या आता है? मैग्नीज, Mn2+, ठीक है। करता क्या है? Activate enzymes of photosynthesis and respiration. Photosynthesis और रेस्पिरेशन का जो एंजाइम्स है वहां पे सबसे ज्यादा इसका इन्वॉल्वमेंट है। दूसरा क्या करता है? Splitting of water to liberate O2। अब ये स्प्लिटिंग ऑफ वाटर एक रिएक्शन कहाँ पे होता है? फोटोसिंथेसिस में कौन से पार्ट में होता है, ठीक है। फोटोसिस्टम 1 में होता है या फिर 2 में होता है, ये आपको कमेंट में बताना है, ठीक है। दूसरा क्लोरोसिस, अगर इसकी डिफिशियंसी होगा तो क्या हो जाएगा? क्लोरोसिस। अगर इसका डिफिशियंसी होगा तो और क्या होगा? ग्रे स्पॉट ऑन लीव, ये सबसे यूनिक चीज है तो ये ध्यान में रखना, ठीक है। क्या होगा? ग्रे स्पॉट्स ऑन लीव्स, ठीक है, लीव्स के ऊपर ग्रे ग्रे स्पॉट आने लगेगा, ठीक है। अगर पोटेशियम की डिफिशियंसी होगी तो क्या होता है? जो लीव्स का जो एज होता है, लीव्स का जो एज होता है, तो एज में क्या होगा? जो एज है वो सबसे पहले येलो होने लगेगा, ठीक है। तो ये पोटेशियम की डिफिशियंसी का साइन है। अगर लीव्स पे ग्रे ग्रे अगर स्पॉट आता है तो स्पॉट आने लगा मतलब समझना है क्या है? मैग्नीज की डिफिशियंसी के वजह से हो रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जिंक। जिंक कौन से फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है? Zn2+, ठीक है। करता क्या है? एक्टिवेट कार्बोक्सिलेज, कार्बोक्सिलेज जो एंजाइम है उसको एक्टिवेट करता है और क्या करता है? ऑक्सीजन के फॉर्मेशन में हेल्प करता है। दो पॉइंट एकदम अच्छे से ध्यान में रखना है, जिसमें ये वाला पॉइंट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सिंथेसिस ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। और करता क्या है? अगर उसकी डिफिशियंसी होगी तो जो लीफ है वो अच्छे से उसका फॉर्मेशन होगा नहीं। दूसरा क्या है? डायबैक ऑफ सूट्स, मीन्स क्या होता है? जो शूट है, ठीक है, प्लांट का जो शूट है जो उसमें डायबैक मीन्स क्या होता है? धीरे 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 उसका डेथ होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। क्यों होगा? क्योंकि ऑक्सीजन का सिंथेसिस कम होने लगेगा, ठीक है। फिर आता है कॉपर। कॉपर कौन से फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है? कॉपरिक। कौन से फॉर्म में आता है? क्यूप्रिक। कौन से? क्यूप्रिक, ठीक है। फिर आता है कॉपर। कॉपर कौन से फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है? क्यूप्रिक। कौन से फॉर्म में? क्यूप्रिक, ठीक है। क्यूप्रस से क्यूप्रिक में कन्वर्ट होता है, कैसे? ऑक्सीडेशन के मदद से, ठीक है। Required by overall metabolism, plant में जहां पे भी मेटाबॉलिज्म होता है उस सब पार्ट में इसका रिक्वायरमेंट है, ठीक है। और जहां पे भी प्लांट में रेडॉक्स रिएक्शन होता है वहां पे कॉपर का इन्वॉल्वमेंट है, वहां पे कॉपर काम आता है, ठीक है। ये पॉइंट हम लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब बोरॉन। बोरॉन दो फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है, एक बोरेट आयन के फॉर्म में और दूसरा टेट्रा बोरेट आयन के फॉर्म में, ठीक है। बोरॉन करता क्या है? बोरॉन क्या करता है? सेल एलोंगेशन, सेल डिफरेंशिएशन और मेम्ब्रेन फंक्शनिंग, ये तीन पार्ट में पाया जाता है। सेल जहां पे एलोंगेट होता है सबसे ज्यादा वहां पे पाया जाता है।
फिर से एक बार बोरॉन देखेंगे। बोरॉन दो फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है, बोरेट आयन के फॉर्म में और टेट्राबोरेट आयन के फॉर्म में। काम क्या करता है? सेल एलोंगेशन, मीन्स सेल का जो लेंथ है उसके इनलार्जमेंट में हेल्प करता है, ठीक है, वहां पे सबसे ज्यादा इसका रिक्वायरमेंट है। दूसरा सेल डिफरेंशिएशन, सेल जहां पे डिफरेंशिएट होता है वहां पे भी पाया जाता है वो उस। फिर मेम्ब्रेन फंक्शनिंग, मतलब सेल का जो मेम्ब्रेन है वहां पे भी पाया जाता है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, uptake and utilization of calcium, calcium का यूटिलाइजेशन में बोरॉन हेल्प करता है, ये ध्यान में रखना है, ठीक है। फिर आता है पोलन जर्मिनेशन, पोलन जर्मिनेशन में भी बोरॉन हेल्प करता है। और दूसरा कार्बोहाइड्रेट ट्रांसलोकेशन, कार्बोहाइड्रेट का जो ट्रांसलोकेशन होता है, जो ट्रांसफर होता है एक जगह से दूसरी जगह, वहां पे भी बोरॉन हेल्प करता है, ठीक है। अगर इसकी कमी होगा तो क्या होगा, बोरॉन का डेफिशिएंसी होगा तो क्या होगा, death of stem and root apex, stem और रूट एपेक्स का डेथ होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब बोरॉन के बाद क्या आता है, अब स्टार्ट करेंगे मोलिब्डेनम। मोलिब्डेनम कौन से फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है? मोलिब्डेनम डाइऑक्साइड फॉर्म में। कौन से फॉर्म में? मोलिब्डेनम डाइऑक्साइड, ठीक है। ये क्या है? Component of nitrogenase and nitrate reductase enzyme. कहाँ पे इसका रिक्वायरमेंट है? जहाँ पे नाइट्रोजिनेज और नाइट्रेट रिडक्टेज एंजाइम प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और क्या करता है? पार्टिसिपेट इन नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म, ठीक है। नाइट्रोजन का जहाँ पे मेटाबॉलिज्म होता है वहां पे पार्टिसिपेट करता है, ठीक है। हम लोग आगे इसका रिएक्शन देखेंगे।
अब देखेंगे हम लोग क्लोरीन। क्लोरीन जो है वो कैसे एब्जॉर्ब होता है? Cl minus. कैसे एब्जॉर्ब होता है? Cl minus, Cl minus. अब इसका काम देखते हैं हम लोग क्या करता है। सबसे पहला है डिटरमाइन सॉल्यूट कॉन्सेंट्रेशन। सॉल्यूट का जो कॉन्सेंट्रेशन है उसको मेंटेन करके रखता है, ठीक है। दूसरा क्या करता है? एनायन कैटायन बैलेंस, जिससे क्या होता है जो पीएच है उसको मेंटेन करके रखता है, ठीक है। और क्या करता है? Water splitting reaction in which O2 is evolve. Water splitting reaction कहां पे होता है? फोटोसिंथेसिस में होता है। कहां पे होता है? फोटोसिंथेसिस में होता है। और वहां पे क्या होता है? O2 evolve होता है। किसके वजह से? क्लोरीन की वजह से। किसके वजह से? क्लोरीन की वजह से, ठीक है। I hope आप लोगों को लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा। अगर अच्छे से समझ में आया है तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.